नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। महाशिवरात्रि में मिले पाँच संकेत तो शिवजी आपसे प्रसन्न हैं, आपका अच्छा वक्त आने वाला है। दोस्तों, महाशिवरात्रि का हिंदू धर्म में सबसे ज़्यादा महत्व है। ये त्यौहार शिव भक्तों का सबसे बड़ा त्यौहार माना जाता है। इस दिन शिव भक्त विभिन्न प्रकार से शिव जी को प्रसन्न करने का प्रयास करते हैं। पुराणों के अनुसार माँ पार्वती जी शिव जी महाशिवरात्रि के दिन अपने भक्तों से मिलने के लिए स्वयं पृथ्वी पर भ्रमण करने चले आते हैं। महाशिवरात्रि के दिन समस्त संसार में शिव शक्ति को महसूस किया जा सकता है। हजारों शिव मंदिरों में शिव भक्तों की भीड़ लगी रहती है। हर वक्त शिव जी को प्रसन्न करने के लिए पूजा अर्चना करते हैं। इतना ही नहीं, कई जगहों पर लोगों का साक्षात शिव जी का चमत्कार देखने को मिलता है। कई मंदिरों में अचानक नाग प्रकट हो जाते हैं तो कुछ मंदिर ऐसे भी हैं जहां शिव जी के दर्शन करने के लिए पशु पक्षी भी आ जाते हैं। दोस्तों, शिव जी की महिमा अपरंपार है। ये समस्त संसार के कण कण में विद्यमान है। आप भी अगर सच्चे मन से महाशिवरात्रि के दिन शिव जी की आराधना करते हैं तो आपको भी शिव जी के होने का एहसास अवश्य होगा। जब भी शिव जी अपने किसी भक्त पर प्रसन्न हो जाते हैं अथवा उसकी निष्ठा एवं भक्ति से प्रसन्न हो जाते हैं तो उसे कुछ संकेत अवश्य देते हैं जिन्हें समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आज हम आपको ऐसे ही संकेतों के बारे में बताने जा रहे हैं। अगर आपको भी महाशिवरात्रि के दिन या उससे पहले ऐसे संकेत सपने या जागते हुए मिलते हैं तो आप समझ जाइए कि आप शिव जी की कृपा आप पर बनी हुई है। शिव जी के आपके भक्ति और पूजा से प्रसन्न हैं और वो आपकी मनोकामनाएं अवश्य पूर्ण करने वाले हैं। आमतौर पर हम सपने में कई प्रकार की चीज़ें या देवी देवताओं के दर्शन कर लेते हैं, लेकिन महाशिवरात्रि के दिन या उससे एक दो दिन पहले सपने में इन चीज़ों को देखना बड़ा ही शुभ माना जाता है। तो आइए जानते हैं ऐसे वो कौन से सपने संकेत हैं जो शिव जी अपने भक्तों को देते हैं। सबसे पहले सपने में नंदी के दर्शन होना। दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन या उससे एक दो दिन पहले अगर आपको सपने में नंदी दिखाई देते हैं तो ये बड़ा ही शुभ माना जाता है। ये भगवान शिव का संकेत है कि वो आपकी पूजा से प्रसन्न है। सपने में नंदी देखने का अर्थ कि कई दिनों से आप शिव जी की जो इच्छा मांग रहे हैं शिव जी से, वह पूर्ण होने वाली है। अगर आपको सपने में नंदी के दर्शन होते हैं तो आप इसका जिक्र कभी किसी को ना करें, किसी से ना करें। दूसरी चीज़ है त्रिशूल। त्रिशूल को मनुष्य के तीन विकारों का प्रतीक माना जाता है, काम, क्रोध, लोभ और यानी कि मोह। आपको सपने में काम, क्रोध और लोभ, अगर आपको भी सपने में त्रिशूल के दर्शन होते हैं तो ये आपके जीवन में परिवर्तन होने वाले की ओर इशारा करता है। शिव जी आपसे प्रसन्न हैं, साथ ही आपको ये उपदेश दे रहे हैं कि आपके अंदर जो भी विकार हैं उनका त्याग आपको करना है। आप इन विकारों को त्याग करके स्वयं को शिव जी के सामने समर्पित करें। शिव जी आपकी सभी मनोकामनाएं अवश्य पूर्ण करेंगे। तीसरी बात, सपने में नाग देवता, अगर महाशिवरात्रि के दिन आपको सपने में नाग के दर्शन होते हैं तो ये धन प्राप्ति के संकेत है। प्राचीन काल से ही नागों को स्वर्ण से जोड़कर देखा जाता है। अगर आपको महाशिवरात्रि के दिन या उससे पहले सपने में सांप दिखाई दें तो आपको आने वाले समय में यानी कि आर्थिक लाभ मिल सकता है। चौथी चीज़ है डमरू। डमरू एक बाजा है जो शिव जी तांडव करते समय इसे बजाते हैं। सपने में डमरू का दिखना अत्यंत शुभ है। आपका आपके क्षेत्र में सफल सफलता मिलने के संकेत देते हैं। व्यापार के लिए आपकी मेहनत रंग लाती है व्यापार में। दोस्तों, पांचवी चीज़ है आँख। तीसरी आँख। सपने में अगर आपको शिव जी की तीसरी आँख दिखाई देती है तो ये अच्छा संकेत माना जाता है, यानी कि आपको जल्द ही बड़ी कामयाबी पूरी होने वाली है। आपकी जल्द ही मनोकामना पूरी होने होने वाली है। आपकी समस्त इच्छाएं पूरी होगी और आपका अच्छा वक्त आने वाला है। तो दोस्तों, ये पांच संकेत अगर आपको महाशिवरात्रि के दिन मिले, महाशिवरात्रि में मिले तो निश्चित तौर पे शिव जी आपसे प्रसन्न है और आपको विशेष लाभ देने वाले हैं। तो दोस्तों, खास जानकारी अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करिए। कमेंट में लिखे हर हर महादेव। साथ ही बताइए कौन से सपने आपको देखते हैं ज़्यादातर, और सब्सक्राइब करके चैनल को बेल आइकन को प्रेस करिए। जय महादेव, हर हर महादेव।